जानेंगे कि शाम के कारोबारी सथ में कौन सी क्रिशी फसल, किस बाप पर वायदा बजार में कारोबार करती नजर आ रही है किस क्रिशी फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है और जानकार क्या बतारें कि आगे जाके किस क्रिशी फसल में क्या प्राइसिस रह सकते हैं क्या सा रुजहान रहेगा, ओवरोल ट्रेंड कैसा रहेगा, किस कृष्टी फसल में खरीदारी करके चलना सही रहेगा, ये सब जानने की कोशिश करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पर प्राइस के बारे में जानेंगे कि कौन सी कमुनिटी किस निमंदी देजी के साल ट्रेड क है, आदे फीजदी की तेजी की साल, हम देखने की कैसा सीर के चाम की कारवाईसत में 6400 के लेवल्स पर एक बार फीज़ से ट्रेड करता नजर आ रहा है, कैसा सीर में कोई जादा खास तेजी बंदी बनती नजर नहीं आ रही है, एक रेंज बाउंड देखने को मिल रहा है, हाला कि इस कारवारी सब्ता कैसा सीर दो बार 6400 के उपर ट्रेड करता नजर आया था और बीते कारवारी सब्ता भी, लेकिन वहाँ पर सस्टेनिबिलिटी नहीं देखने को मिली है, वही हमारी जो बजार की जानकार है, रुपा मैता, उनके मताबिक जब तक कैसा सीर का वाय हाला कि ओवरल रुजान जितने भी एक्सपर्ट से मारकेट्स के सारे के सारे कैसा सीर में तेजी का ही बता रहे हैं कि कैसा सीर में आगे जाके तेजी देखने को मिल सकती है, काफी अच्छे लैवस देखने को मिल सकते हैं, आपको बता दें कि पहले तो कैसा सीर में जो रग स्थिंद्ध ले Vergleichья उसकता है किस्ट के भुवाई करने का मन भी मिन रहा है दो किसांगन miracle के भान Sun Road Finger duplication में पहले के मुकाबले पहलर जो अनुमान दिया घाता है कि पहले इतनाئ अरिया स्थ कि उप यह कम हो सकता है उसके अनुमान रहा है उसके नमीन, कुछ बढ़री हो और वो स्वेंग एरिया का जो परसंटेज ता डिफरेंस था वो थोड़ा कम हो जाए तो अभी खबर यही निकल के सामने आ रही है कि कैसर सीर के बुगाई रगबा थोड़ा बड़ता नजर आ सकता है दूसरा कैसर की जो कैसर सीड का जो ऑईल है और ऑईल मील है दोनों में द इच बीच में सपोर्ट भी मिलता नजर आ रहा है तो ओवर ओर उजान कैसर का तेजी की ओर है अभी हाल फिलाल में एक रेंज बाउंट रहेगा लेकिन आगे जाके कैसर में तेजी देखने को मिल सकती है ऐसा अभी एक्सपर्स का मानना है बात करें यहां से अगर बिनौला इस सथर होते होते हफ़ते के आखरी कारोबारी दिन बिनौला खल ने एक फिर से 2700 के उपर का लेवल पकड़ लिया है हाला कि जादा तेजी देखने को नहीं मिली है पहला वाला लेवल देखने को नहीं मिला है लेकिन 2700 पर सस्टेन हो गया है और अब ऐसी भी आशंका है क आज 2700 के उपर की क्लोजिंग भी देखने को मिल जाए इस कारोबाई सब्तम ने बिनौला खल को दो बर 2800 पर जाते देखा था 2800 के लेवल टेस्ट होते वे देखे थे लेकिन वहापर सस्टेनिबिलिटी नहीं देखने को मिली वहापर बिनौला खल की कीमते टिक नहीं पा आ सकता है क्योंकि पोल्टरी में जो चारा पशू को दिया जाता है उसकी कीमतों में इजाफा देखने को मिला है जिसकी वज़ा से जो डेरी फार्मिंग में जो मिल्क प्रोडक्शन होता है जो दूद उतपादन होता है उसमें थोड़ी कमी देखने को मिली है और बिनौला खलकी डेमार निकल नक Hammond देखने को मिल सकती है जिसकी बजासे आगे जाकी पोल्ट्री की कीम अब ही हाल फिलाल में जो एक्सपर्ट्स बता रहे हैं वो थाइस को टाइट दे रहे हैं यह थाइस सु, फंटीस सु, तिन हजार तक का लैवल ये देखने को मिल सकते हैं एक बार बिनॉला खल अगर 2800 के उपर निकल जाता है तो वहीं साल 2022 तक बिनॉला खल में एक्सपर्स 4000 का भी लेवल बता रहे हैं कि साल 2022 तक बिनॉला खल 4000 तक के भी लेवल दिखलाता है नजर आ सकता है तो बिनौला खल में overall तेजी का ईरूजहान है तो लंबी अवदी के लिए बिनौला खल में निवेश करके चला जा सकता है और जो वेपारी बिनौला खल में अभी हाल फिलाल में निवेश करना चाहते हैं तो वो इस लेवल पर ना करें बीच में जैसे अभी कीमते नीचे में 26, 25, 24 तक गई थी और अगर अभी एक बार फिर से जाती है करेक्शन बनती है तो फिर वहाँ पर खरीदारी की रणनीती बनाएं अभी इन लेवल्स पर बाई ना करें लेकिन इन लेवल्स के लिए ज़रूर बाई करें नीचले स्थर पर इन लेवल्स के लिए बाई करें लेकिन जो खरीदारी के मौके ढूणने है वो नीचले स्थर पर ही ढूणने बात करें यहां से अगर हम मसालों की तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया का डिसेंबर वायदा सुभा भी 8300 के घरों में ट्रेड करता नजर आ रहा था अभी भी देख रहे हैं कि 8300 के घरों में ही ट्रेड करता नजर आ रहा है दिने की कीमतों में हम देख रहे हैं कि एकदम से गिरावट वाला महौल देखने को मिल रहा है इसके साथ साथ बात करें यहां से अगर जीरा की तो जीरा का डिसेंबर वादा देख रहे हैं 15,620 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है और जो हल्दी है हल्दी का डिसेंबर वादा 7,420 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है सवाफीजदी की तेजी के साथ देख रहे हैं कि मसालों में आज भी हफ़ते के आखरी कारोबाड़ी दिन भी एक नर्मी वाला रुजान देखने को मिल रहा है दरसल जब से हमने देखा है कि भारत में ओमिक्रॉन के कोरोना के नए वेरिंट जो निकल के सामने आया है ओमिक्रॉन उसने दस्तक दी है तो उसका असर कमुनिटी बजार पर कही न कहीं जरूर परता नज़र आया है एक्सपोर्ट पर असर परता नज़र आया हाला कि जो धनिया और जीरा है उनके जो केरियोवर स्टॉक हैं लगातार पिछले दो सालों से कभी देखने को मिल रही है लेकिन एक्सपोर्ट डिमांड मसालों की कीमतों को बढ़ाने में काफी एहम रोल प्ले करती है काफी एहम सपोर्ट देती है कीमतों को और अभी एक्सपोर्ट हाल फिलाल में प्रभावित होता नज़र आया है Omicron के चल दे क्योंकि हम देखते हैं कि जब भी pandemic की खबरे निकल के सामने आती है जितने भी वेपारी हैं ट्रेडरस हैं सारे के सारे सतर हो जाते हैं और अपनी खरीदारी कम कर देते हैं क्योंकि उनको पता रहता है कि अगर pandemic हो रही है महामारी आ रही है तो फिर अपने साथ एक बार फिर से lockdown की स्थिती जरूर लेकर आएगी और अगर lockdown लगता है तो उसमें कारुबार सारे ठप पड़ जाते हैं और जिससे लोगों को जादा पैसो की परिशानी ना हो तो हर कोई पैसो का कैश का इंतजाम अपने पास जादा रखने पर जादा रखने पर जोर देते हैं जिसकी वज़ा से export कहीं न कहीं प्रवावित हुआ है तो अभी हाल फिलाल में मसालों का जो ट्रेंड रहेगा वो ऐसे ही एक सीमित दैरेवाला देखने को मिलता रहेगा हाला कि धनिया और जीरा ये दोनों ऐसी कमूरिटीज हैं जो साल 2022 में काफी अच्छा मुनाफ़ा देती नजर आ सकती हैं आपको बता दें कि केडिया अडवाईजरी के जो डिरेक्टर हैं अजे केडिया उनकी मताबिक जीरा साल 2022 में फरवरी के अंथ तक मानगी चलिए कि लगभग 21,000 तक का लेवल दिखा सकता है और जो धनिया है वो 12,000 का तो ओवरल रुजान धनिया और जीरा में 2022 में अजे केड़े की मताबिक तेजी का ही रहेगा हाला कि हल्दी की कीमतों में ऐसी रेंज देखने को मिल सकती है उनके मताबिक हल्दी की कीमतों में तब तक कोई अच्छा सपोर्ट मिलता नजर नहीं आएगा कोई अच्छी कीमत दैर में देखने को मिलते रहेंगे बात करें यहां से अगर गवार की तुम देख रहे हैं गवार गम के डिसमबर बादा 9825 पर ट्रेड कर रहा है पौने एक फीजदी की गिरावट के साथ और गवार सीड कर जनवरी बादा 57 सो के घरों पर आदे फीजदी की तेजी के साथ आपके बताते हैं कि कल के कारोबार इस सथ में बिरस्पतिवार के दिन शाम को क्लोजिंग होते होते हमने गवार गम के अंदर 6 फीजदी का लोवर सिर्किट लगता देखा था और गवार सीड के अंदर 4 फीजदी का गवार गम और गवार सीड इन दोनों के अंदर वायदा में स्पेकुलेशन भी पहले जादा देखने को मिले थी और अब भी जादा देखने को मिल रही है उपरी से बिक्वाली यानि की प्रॉफिट बुकिंग हावी होती नजर आ रही है एक के बाद एक गौार गम और गौार सिरी कीमतों में लगाता गिरावड बनती नजर आ रही हमें सब बात करें अगर हाजिर की तो हाजिर में देखा है हमने कुछ जगाओ पर गौार में आवग बढ़ती देखी है जिसका असर वायदा पर भी पड़ता नजर आया है और ज्यादा आवग बढ़ने से हाजिर में भी गौार की कीमतों में एक सीमित दैरा देखने को मिल हाला कि हम देखने की fundamentalist मजबूती की ही हो रहे हैं गवार के लेकिन इस पर भी omicron का असर पड़ा है जिसकी वज़ा से गवार का export प्रभावित हो रहा है और जो industrial demand है वो भी अब कई ना कई थोड़ी बहुत कम होती ही नज़र आई है हाला कि जो production है पिछले साल की मुकाबरे लगबख आदे से कम याफी लगबख आदा ही बताया जा रहा है लेकिन इस बात को भी नहीं भूलना है कि गवार को कोई पूछ नहीं रहाता है पिछले 4-5 सालों से और किसानों के पास traders के पास गवार भारी मातरा में है रखा हुआ ह स्टॉक करके रखा हुआ है किसानों और traders ने अपने पास और अगर कोई जुरत परती है आवशकता परती है तो वो stock भी यूज में लिया जा सकता है अगर वो चाहें तो अगर उन्हें कीमते अच्छी मिलती है तो वो इसके पर भी विकवाल कर सकते हैं लेकिन जो traders हैं वो और अच्छी कीमते चा रहे हैं क्योंकि guar एक ऐसी community है जिसको सालों साल तक hold करके यानि की stock करके रखा जा सकता है और वो खराब नहीं होती है जिसकी वज़ा से guar का stock काफी अच्छा करके रखा हुआ भी है और आपको बता दें कि भारत की demand को पूरा करने के लिए लग भक 80- 90 लाग बोरियां guar की चाहिए होती है और जो production है वो आधा ही रह सकता है जबार तो fundamentals तो मजबूती की ही हो रहे हैं लेकिन अभी हाल फिलाल में जो situation मनती create हो रही है omicron की वज़ा से और speculation की वज़ा से उसकी वज़ा से जो जानकार हैं जो experts हैं वो अभी guar में लोग को दूरी बना के रखने की ही सला दे रहे हैं क्योंकि अगर इन levels पर अगर आप निवेश भी कर देते हैं low levels पर तो इसकी भी कोई guarantee नहीं है कि 60 बाजी और जादा बढ़ जाए और आपको वहां से नुकसान हो जो कीमते जादा लुड़क जाएं तो गवार से अभी experts दूरी बनाने र लगा चुका है डाई फीजदी के तेजी सोयबीन के अंदर बनती नजर आ रही है कल के कारभाई सत्र में हमने शाम में सोयबीन को भी लाल निशान पर ट्रेड होता है देखा था लेकिन आज सुबा के कारभाई सत्र में जब सोयबीन वायदा बजार खुला तो वो अकेली ऐसी कमूलिटी सोयबीन जो सबसे ज़ादा तेजी के साथ ट्रेड करती नजर आ रही है अपने कल वाले लेवल्स की मुकाबले महीं पर आज शाम में भी देख रहे हैं कि सोयबीन की कीमतों में हफते के आखरी कारभारी दिन सुबा के सत्र के मुकाबले शाम के कारभारी सत में सोयबीन की कीमतों में 0.5% की तेजी बनती नजर आ रही है सोयबीन शाम में और अच्छी तेजी के साथ ट्रेड करती नजर आ रही है आपका पता दे कि सोयबीन की कीमतों में overall तेजी का ही रुजहान है हाला कि मंडियों में अब इसकी खरीदारी पर कुछ असर पड़ा बेचने के लिए लेकर आ रहे ते जिसकी वज़ासे अभी हाल फिलाल में पिछले कुछ दिनों में सोईबीन की आवकों में इजाफ़ा देखने को मिला और कीमतों में थोड़ी नर्मी आई दूसरा कीमतों में نर्मी का कारण ओमीक्रॉन है जो की कोरोना का नया वेरियंट है जब भी किसानों के साथ कुछ अच्छह होता वह नज़र आता है तब कुछ न कुछ उनके साथ ऐसा होता है कि उनको जो कीमते कुछ भर्कर मिलनी शुरूर को वो कहीं न कहीं कम होती नजर आती है और Omicron अब इसी का काम कर रहा है सोयवीन किसानों के लिए. Omicron के आने की वज़ा से मंडियों में सोयवीन की जो खरीद फरोग्त है वो थोड़ी कम होती नजर आ रही है. हर कोई बच रहा है हर कोई पैसे बचाना चाह रहा है क्योंकि अगर lockdown वाली स्थिती रही तो कारोबार तो ठप रहेगा तो फिर सोयवीन खरीद कर भी क्या ही करेंगे. लेकिन कुछ प्लांटों ने उपरी स्थरों पर भी सोयवीन की खरीद फरोग्त की है क्योंकि उन्हें अपने प्लांट चालू रखने हैं उनके प्लांटों में सोयवीन का स्टॉक बिलकुल भी नहीं था इसलिए उपरी स्थरों पर कुछ प्लांटों ने खरीद भी की है. और जो experts है market के वो अभी भी सोईबीन की कीमतों में तेजी ही बता रहे हैं कि कोरोना का चाय नया variant आ जाए तब भी सोईबीन की कीमतों में तेजी का इरुजान बना रहेगा ऐसा experts का मानना है और लेकिन सोईबीन में खड़ीदारी करनी है और यह बिक्वाली करनी है यह फिर होल करके चलना यह फैसला सिर्फो सिर्फ किसानों का रहेगा अगर उनको लगता है कि उनकी लागत इन सतरों पर निकल रही है और वो बिक्वाली करना चाहते हैं अपनी सोईबीन का आगे ओमिक्रोन को देखते हैं तो यह किसानों का ही फैसला होगा यह भी experts का कहना है यह experts ने specially add-on किया है क्योंकि अगर lockdown जादा समय तक बढ़ता है तो हम देखते हैं कि किसानों से तो कम पैसों में community खरीद ली जाती है फसलें खरीद ली आती है लेकिन उन्हें आगे महेंगे दाम पर बेचा जाता है इसमें किसानों को काफी जादा नुकसान हो जाता है तो यह पूरा का पूरा किसानों का ही निर्ने होगा कि उन्हें अब क्या करना है क्या वो स्टॉक करके रखना चाते है या फिर अभी विक्वाली करना चाते है यह पूरा का पूरा जो डिसीजन रहेगा वो किसानों का ही रहेगा लेकिन ओवरलो रुजान सोयबीन की कीमतों में तेजी का ही है आपको बता दें कि महराश्टर में भी बड़े पैमाने पर हमने सोयबीन की फसले खराब होते हुए देखी है मद्य परदेश में भी सोयबीन की फसले बड़े पैमाने पर खराब होई है भारी बारिश ने सोयबीन की फसलों को तबाह किया है जिसकी वज़ा से सोईबिन की जो फसले इस बार भी दागी होती वी नज़र आई है और जो सोपा ने जो आखड़ा दिया था कि सोईबिन का उतपादन लगवग 119 लाग टन रह सकता है उस पर भी कही न कहीं कुछ कमी बनती नज़र आ सकती उतपादन किसानों को भी पता है हर किसी को पता है कि अगर कोई आखड़ा जारी किया गया है और बाद में उसकी फसल खराब हो जाती है वारी वारिश रहे तो उतपादन के आखड़े भी कहीं न कहीं थोड़े कम भी होते नज़र आएंगे वहीं से इस ओमिक्रॉन जो आया है उसकी वज़ा से एक्सपोर्ड भी प्रवावित हुआ है भारत का भारत के निर्यात में भी असर पड़ा है निर्यात मांग में वो थोड़ी कम हो ही है जिसके वज़ा से हमने इसका असर सोईबीन की कीमतों पर भी परतावत देखा है चीन की तरफ से सोईबीन की डिमांड कम ही है चाइना अब ब्राजील के पोर्ट से सोईबीन की खरीद फरोग ज़ादा कर रहा है और वायदा में सोईबीन वायदा में पांच फीजदी एडिशनल मार्जिन से भी इसकी कीमतों पर कहीना की दबाव बनता नजर आया है लेक कुछ किसानों का कहना था कि कम से कम 12-15,000 का जो दाम है वो मिलना ही चाहिए अगर किसानों की इस बात पर नजर डालें तो कहिना की किसान गलत भी नहीं है किसान भी सही है क्योंकि किसानों ने लगबग 10,000 रुपे प्रती क्विंटल सोईबीन का महंगा बीच खरीद कर उसको एक जगा से दूसी जगा रखना तो उसकी भी जो लागत है वो भी काफी बढ़ जाती है और उपर से पेट्रो डीजल की जो कीमते हैं वो भी लागतार बढ़ ही रही है ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट भी बहुत जादा बढ़ गई है जिसकी वज़ा से उनकी लाग निकल गई है क्योंकि बीजी जब 10,000 रुपे क्विंटल का है तो 8,000 रुपे क्विंटल का भाव मिलने पर किसानों को अभी भी नुकसान ही है इसलिए किसान जाद अतर अभी होल्ड करके ही चल रही है उधर पोल्टरी इंडस्टी लगातार सरकार को चिठ्थी पे चिठ् जो सोयड डियोसी का जो आयात है उसकी अवदी बढ़ाई जाए आयात अवदी बढ़ाने की मांग कर रही है लेकिन किसान भी लगातार जो पोल्टरी इंडस्टी और सरकार है उनसे ये सवाल पूछ रहे हैं कि जब सोयबीन किसान बुवाई के समय 10,000 रुपे प्रती इनकी जुरत पड़ेगी पशुचारे के लिए और अगर तब आयात हो जाता तब वक्त रहते अगर सही समय पर इसका आयात होता तो ये हालात पैदा ना होते कुछ दर्षो के सवाल आ रहे हैं उनके सवाल ले लेते हैं सज्जन राना जी है सर्षो के बारे में जानना चाहरे हैं सर्षो की रिपोर्ट सर्षो में आगी क्या करना चाहिए रामचंदर जी भी देखिए सर्सों में हमने कीमतों में ठीक ठाक लैवल साते वे देखिए हैं MSP से काफी उपर ही बिक रही है इस बार सर्सों किसानों के लिए काला सोना बनकर उभरी है इसमें कोई शक्की बात नहीं है सर्सों ने इस बार किसानों को काफी अच्छा कमवाया है और आगे भी अच्छा ही कमवाईगी लेकिन इस बात को भी किसानों को मैं ध्यान में रखने के लिए कहूंगा कि इस बार सरसों की जो किसानों को काफी अच्छे रेट मिले है दद्दा सजार रुपे कुइंटल तक सरसों जो जाद गई है मंडी में बिखी है इसके मंदे नजर किसानों ने जादातर सरसों की ही बुआई करी है और इस बार जो अब आवके आएंगी मार्च में आवके इतनी होंगी कि कहीं न कहीं सरसों की कीमतों पर दबाब बनता जरूर आएगा क्योंकि इस बार जो भुआई है वो लगबग दो गुनी होने की उमीद है और आवकें भी दो गुनी ही आएंगी तो किसान भाई इस बात का भे धियान रखें कि अगर सरसों ने कमवाया भी है तो आगे सरसों की जो आवकें हैं वो इतनी जादा देखने को मिलेंगी कि सरसों की कीमतों में कुछ नर्मी भी देखने को मिल सकती है जो 19,000 का लेवल है ये कहीं न कहीं गायब होता हुए नजर आ सकता है हाला कि MSP से उपर ही बना रहेगा सरसों आपको तब भी मुनाफ़ा ही कमा के देगी तब भी किसानों के लिए काला सोना ही रहेगी लेकिन ये वाले लेवल्स देखने को नहीं मिलेंगे अगर आवकें डबल रहती हैं तो क्योंकि बंपर उत्पादन होने का नुमान लगाए गया है और किसानों को भी पता है कि जो किसान इस बाद सरसों की जितनी बुगाई कर रहे थे उन्होंने भी सरसो की बुगाई बढ़ाई है तो वो किसान भी खुद जानते हैं कि अगर उन्होंने बढ़ाई होगी तो दूसरे ने भी बढ़ाई होगी तो इस बाद सरसो का बंपर उत्पादन की उमीद जताई जा रही है बंपर उत्पादन होगा तो बंपर आवके भी होंगी तो किसानों को इस बात का भी ध्यान ज़रूर रखना चाहिए वैभव देश पांडे जी है कॉटन के बारे में पूछना चाहरे है वैभव जी कॉटन में भी हाल फिलार में नर्मी देखने को मिल रही है जो नियो अराइवल्स वही है और दूसरा ये ओमिक्रॉन का जो नया वैरियंट आया है उसकी वज़ा से भी कॉटन के एक्सपोर्ट में थोड़ी कमी है हाला कि डोमेस्टिक लेवल पर डिमांड हमने काफी अच्छे बनती भी देखिये लेकिन जो नियो अराइवल्स वही है उसकी वज़ा से कॉटन की कीमतों में नर्मी वाला लुजान देखने को मिला है बीच में चाहिना ने भी अपनी कॉटन की खरीदारी बढ़ा दी थी बिक्वाली बढ़ा दी थी और एक डिसमबर से स्थगित कर दिये लेकिन जिसकी वज़ा से भी इसका असर भी भारती कॉटन की कीमतों पर पड़ता नजर आया था और दूसरा वैश्वी कॉटन का जो उत्पादन है उसकी उत्पादन के अनुमान में बढ़ोतरी की गई है जिसकी वजा से भी cotton की कीमतों में अभी हाल फिलार में नर्मी देखने को मिल रही है और अभी कुछ समय तक cotton की कीमतों में जो रुजहान है हलकी नर्मी वाला ये अभी जारी रह सकता है लेकिन साल 2022 में cotton ऐसी community बनेगी जो किसानों को और वायदक कारुबारियों को मुनाफ़ा जरूर देती नजर आएगी तो 2022 में cotton आपको अच्छा मुनाफ़ा जरूर देगी ऐसा अभी experts का कहना है भरगाव जविया जी है धनी के बारे में जाना चारी धनी में क्या रहेगा धनी में अभी मंदी रहेगी लेकिन साल 2022 में धनी आपको काफी अच्छा मुनाफ़ा देगा अभी मसालो की export demand प्रवावित हुई है ओमी क्रॉन की वज़ा से जिसकी वज़ा से इसका असर धनी की कीमतों पर परता नजर आ रहा है और दूसरा ये भी सुनने में आ रहे है कि हमने देखा तो है कि इस बार बारिश जो हुई थी मौनसूनी बारिश काफी अच्छी देखने को मिलेती उसकी वज़ा से देनी की जो बुआई है जो सोइंग है वो काफी ठीक ठाक रह सकती है क्रॉक को support रहेगा लेकिन केरी वो stock भी कम है इस बात का भी धियान रखना है तो साल 2022 में धनिया आपको अच्छा मुनाफ़ा देता नजर आ सकता है तो आशा करते हैं आपको माई जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको माई जानकारी अच्छी लगी हो तो मारे वीडियो को लाइक करें, शेर करें और जब माई इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं, वो मारे यूट्यूब चैनल मार्केटैम्स सीवी को सब्सक्राइब करना ना भूलें फिलाल बजारों की चाल में अभी के लवस इतना ही लेकिन आपका इंजाए गने, क्योंकि खबरों का जिलसला लगातर यूँ ही बना हुआ है मार्केटैम्स सीवी पर